यानी कि लगभग आपको छः एम एम जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो आपको Shine 100 में ज़्यादा देखने को मिल जाती है। तो अगर आप यहाँ से देखेंगे तब आपको समझ में आएगा, थोड़ा सा ये आपको उभरा देखने को मिल जाएगा। दोस्तों आज आपके सामने खड़ी हुई है honda की तरफ से आने वाली Honda C D one hundred ten versus Honda Shine 100 के बारे में, यानी कि दोनों ही बाइकें, यानी कि ये आपके सामने खड़ी है CD 110 और ये है Shine 100। तो दोनों में ही क्या क्या आपको डिफरेंस देखने को मिलते हैं, और मैं अगर आपको बता दूं वीडियो लगभग आपको इसमें ग्यारह हज़ार तीन सौ रुपये का डिफरेंस देखने को मिलेगा दोनों ही बाइकों में। तो क्या आपको इसमें देने वाला हूँ, तो इसमें बने रहे। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को भी लाइक कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले अगर इन दोनों के फ्रंट के लुक को आप चेकआउट करेंगे तो यहाँ से आप दोनों के हेड हैंडल और इनके फ्रंट के साइड में के डिज़ाइन को अपना चेकआउट वगैरह कर सकते हैं। दोनों ही गाड़ियों को अगर आप फ्रंट से देख रहे होंगे तो आपको ये सेम सी लग रही होंगी, लेकिन दोनों में ही काफ़ी ज़्यादा आपको डिफरेंस देखने को मिलने वाला है। तो चलिए सबसे पहले CD 110 की बात कर लें तो इसका जो फ्रंट का डिज़ाइन है वो देखने में आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है, जो कि यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो पूरा ग्लॉसी ब्लैक कलर का इसका वाइज़र मिलेगा, कोई भी आपको स्टिकर देखने को नहीं मिलेंगे। बाकी हेलोजन वाली आपको इसमें फ्रंट की हेडलाइट सेक्शन देखने को मिलेगा, honda की स्टिकरिंग मिलेगी और हेलोजन बेस्ड आपको इसमें टर्न इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं येलो कलर के, जो कि बिल्कुल भी फ्लेक्सिबल आप कहेंगे नहीं आपको देखने को मिल रहे हैं। बाकी वहीं बात कर ले हंड्रेड सौ यानी कि Shine 100 के बारे में, तो यहाँ पर भी आपको honda की बैजिंग और इसका जो वाइजर है इसके ऊपर में आपको नए वाले अपना वही जो ब्लू वाले ग्राफिक्स हैं वो देखने को मिल जाएंगे। बाकी जो ये बाइक है इन दोनों का कलर आप लगभग सेम समझ सकते हैं, ब्लैक विद ब्लू कलर दोनों के सामने आपके खड़े हुए हैं। इसमें भी आपको फ्रंट में हेलोजन हेडलाइट देखने को मिल जाती है। फ्रंट के सस्पेंशन की बात कर लें दोनों के तो आपको टेलीस्कोपिक के ही देखने को मिलते हैं दोनों ही बाइकों में। और फ्रंट का जो मडगार्ड है जो आपका CD 110 में आएगा वो अपना ग्लॉसी ब्लैक मिलेगा और अपना फाइबर बॉडी का देखने को मिलने वाला है। और वहीं हंड्रेड सौ की बात कर लें तो ये इसका जो मडगार्ड है ये आपको मैट फिनिशिंग में मिलता है, जो कि अगर आप यहाँ पर देख रहे हैं तो ये हल्का सा फ्लेक्सिबल आपको देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी सही है इसके हिसाब से, क्योंकि ये थोड़ा सा मूल वगैरह भी जाता है आराम से। लेकिन ये जो अपना है फाइबर बॉडी का ग्लॉसी ब्लैक देखने को मिलेगा। दोनों ही बाइकों में फ्रंट में आपको 130 मिलीमीटर की ड्रम ब्रेक देखने को मिलती है कॉम्बी ब्रेकिंग के सिस्टम के साथ में। टायर प्रोफाइल की बात कर लें तो आपका CD 110 में आपको 80 बाय हंड्रेड सेक्शन का टायर देखने को मिलता है, 18 इंचेस के एलॉय व्हील के साथ में यहाँ पर आप देख रहे हैं। बाकी कॉम्बी ब्रेकिंग का सिस्टम देखने को मिलेगा इसमें भी और इसमें भी। इसकी टायर प्रोफाइल की बात कर लें फ्रंट की तो आपको देखने को मिल जाती है two point seventy five seventeen, यानी कि इसमें आपको 17 इंचेस के ब्लैक कलर के अलॉय व्हील मिलेंगे और इसमें आपको सिल्वर कलर के अलॉय व्हील देखने को मिल जाते हैं 18 इंचेस के। इसमें आपको देखने को मिल जाते हैं ट्यूबलेस टायर और इसमें आपको देखने को मिल जाते हैं ट्यूब वाले टायर। तो आप समझ सकते हैं ये आपको डिफरेंस मिल जाएगा। बाकी साइड बाय साइड आपको रिफ्लेक्टर मिलने वाला है सस्पेंशन के दोनों ही बाइकों में। बाकी इंजन काउल आप यहाँ से देख लिए होंगे। अब बात करते हैं इन दोनों की ग्राउंड क्लियरेंस के बारे में, क्योंकि ग्राउंड क्लियरेंस से भी काफ़ी ज़्यादा आपको डिफरेंस देखने को मिलने वाला है। तो जो अपनी CD 110 है इसकी आपको ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाती है एक सौ बासठ एम एम की। वहीं अगर बात कर लें आपकी हंड्रेड सौ की यानी कि Shine 100 के बारे में तो इसमें आपको एक सौ अड़सठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाती है, यानी कि लगभग आपको छः एम एम जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो आपको Shine 100 में ज़्यादा देखने को मिल जाती है।
CD 110 के कंपेरिजन में। बाकी टैंक आउल की बात करते हैं साइड से आके, तो सबसे पहले अगर आप देखेंगे यहाँ पर CD 110 का टैंक आउल तो ये आपको देखने को मिल जाता है। अगर आप यहाँ से देखेंगे तब आपको समझ में आएगा, थोड़ा सा ये आपको उभरा देखने को मिल जाता है Shine 100 के कंपेरिजन में। बाकी यहाँ पर E20 की बैजिंग मिलेगी और 9.1 लीटर की आपको इसमें फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिलने वाली है। और honda की यहाँ पर आपको स्टेकरिंग देखने को मिल जाएगी और इस साइड पर भी आपको ब्लू कलर के ग्राफिक्स देखने को मिलने वाले हैं। वहीं अब मैं टैंक अगर आपको इस साइड से दिखाई दूँगा कि सबसे पहले Shine 100 का जो टैंक है वो आप देखेंगे तो सिंगल आपको पूरा ऐसा है, उभरा हुआ देखने को नहीं मिलेगा। बाकी इसमें आपको 9 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलेगी, E20 की बैजिंग मिलेगी, यानी कि जो इनकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी लगभग आप सेम ही मान सकते हैं। ये 9.1 है, ये 9 है, ज़्यादा डिफरेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा। बाकी फ्यूल कैप वगैरह आपको लगभग सेम देखने को मिल जाएंगे। और इस साइड से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको किक देखने को मिलेगी, CD 110 deluxe की बैजिंग, ESP technology दोनों ही बाइकों में देखने को मिलेंगी। एडजस्टेबल फुटपैक्स मिल जाते हैं आपको, पीलियन वाले, ड्राइवर वाले आपको नॉन एडजस्टेबल देखने को मिलेंगे। रियर ब्रेक का पैड देखने को मिल जाता है, सिंगल मफलर आपको क्रोम की ट्रीटमेंट के साथ में देखने को मिल जाएगा। वहीं बात कर लेते हैं अगर Shine 100 के बारे में, तो जिसका मफलर गार्ड है ये आपको मैटी फिनिश में देखने को मिलने वाला है और एग्जॉस्ट भी आपको डिफरेंट देखने को मिल जाता है। बाकी यहाँ पर आपको एडजस्टेबल फुटपैक्स वही सेम देखने को मिल जाएंगे। साइड पैनल भी आपको इसका चेंज देखने को मिलेगा, मैं आपको इस साइड से दिखा दूंगा कि आप देख सकते हैं। बाकी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है 4 गियर बॉक्स system, side stand cut off मिल जाएगा, पूरा क्लोज में चैन सेट कवर मिलेगा। और यहाँ पर अगर आप रियर में देखेंगे तो ट्विन हाइड्रोलिक टाइप सस्पेंशन आपको दोनों ही बाइकों में देखने को मिल जाते हैं। बाकी यहाँ पर आप देखेंगे तो मिल जाती है ग्रैब रेल सिल्वर की फिनिशिंग में, लेकिन CD 110 में आपको एक मेटल का पूरा केजेस टाइप में मिल जाता है, जो कि ये इसके लिए एक प्लस पॉइंट बन जाता है। टेल लाइट अगर आप मैं यहाँ से दिखा दूँ दोनों की, तो यहाँ से आप देख रहे होंगे तो आपको सेम लग रही होगी, लेकिन इसमें भी आपको डिफरेंस देखने को मिलने वाला है काफ़ी बड़ा, क्योंकि जो इसकी टेल लाइट है ये थोड़ी बाहर के लिए आपको देखने को मिलती है honda की बैजिंग के साथ में, हेलोजन बेस्ड। बाकी यहाँ पर रिफ्लेक्टर मिलेगा और जो मडगार्ड है ये आपको कुछ इस तरीके का देखने को मिल जाता है। वहीं बात कर लेते हैं CD वाले में, तो इसमें भी आपको कुछ इस तरीके की टेल लाइट मिलेगी, लेकिन ये थोड़ी सी अंदर की तरफ आपको देखने को मिलने वाली। बाकी ये भी हेलोजन है, honda की बैजिंग है, यहाँ पर कार्बन फाइबर का डिज़ाइन मिलेगा और यहाँ पर भी आपको रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाता है। दोनों ही बाइक को मैंने बता दिया आपको ट्विन हाइड्रोलिक देखने को मिल रहे हैं रियर में। और रियर की ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें तो इसमें आपको 130 मिलीमीटर की ड्रम देखने को मिलेगी, 80 बाय 100 सेक्शन के टायर के साथ में 18 इंचेस के ये अलॉय व्हील आपको रियर में भी देखने को मिल जाएंगे। वहीं Shine 100 की बात कर लें तो इसका जो रियर की ब्रेकिंग सिस्टम है 110 मिलीमीटर की आपको देखने को मिलती है ड्रम ब्रेक, यानी कि फ्रंट के मुकाबले में इसमें रियर की जो ड्रम ब्रेक है कम आपको देखने को मिल जाती है। वहीं प्रोफाइल की बात कर लेते हैं अगर टायर की, तो वो आपको देखने को मिलने वाली है इसमें 3.070, यानी कि 17 इंचेस की आपको इसमें रियर में भी अलॉय व्हील देखने को मिलेंगे। बाकी दोनों के ही यहाँ से आप अपना हेड हैंडल के डिज़ाइन को अपना चेकआउट वगैरह कर सकते हैं। सबसे पहले आप अगर हंड्रेड सौ की देखेंगे बार हैंडल तो आपको ग्लॉसी ब्लैक कलर की देखने को मिलेगी। स्विचेस की बात कर ले तो यहाँ पर आपको हाई बीम लो बीम का स्विच देखने को मिलेगा, टर्न इंडिकेटर मिलने वाला है। बाकी अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो हॉर्न का स्विच भी देखने को मिल जाएगा। बाकी यहाँ पर आपको क्लच के लीवर वगैरह कुछ इस तरीके के देखने को मिलने वाले हैं। इस साइड पर आपको शेल्फ देखने को मिलेगा, एसेलरेटर, फ्रंट ब्रेक का लीवर के साथ में ओवरऑल कुछ इस तरीके का मीटर कंसोल देखने को मिल जाता है। ऑन करते हैं अगर तो मीटर कंसोल आपको सीधा साधा देखने को मिलेगा। सबसे पहले अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको एक स्पीडोमीटर देखने को मिल जाता है, इस साइड पर एक ओडोमीटर मिलेगा, बाकी यहाँ पर फ्यूल गेज मिलेगा, gear meter indication, check engine, turn indicator के साथ में यहाँ पर हाई बीम लो बीम की लाइट देखने को मिलेगी। और की दिखा दूँ तो ओवरऑल कुछ इस तरह की आपको नॉर्मल सी की वगैरह देखने को मिल जाती है honda की बैजिंग के साथ में। इसके मीटर कंसोल के ऊपर में भी आपको honda की बैजिंग वगैरह देखने को मिलने वाली है। अब बात करते हैं CD 110 के बारे में, तो इसमें आपको क्रोम की बार हैंडल देखने को मिलेगी और जो इसकी बार, बार हैंडल का पोस्चर है ये भी आपको डिफरेंट देखने को मिल जाता है इसके मुकाबले में। स्विचेस आपको सेम देखने को मिल जाते हैं, high beam, low beam, turn indicator, horn, और इसमें आपको देखने को मिल जाता है इंजन की का स्विच शेल्फ के साथ में, जो कि इसमें आपको मिसिंग केवल सिंगल शेल्फ देखने को मिल रहा है। और मीटर कंसोल आपको सेम देखने को मिलेगा दोनों ही बाइकों में। इसमें भी आपको वही अपना एनालॉग वाला सिस्टम देखने को मिल जाता है पूरा, ओडोमीटर, स्पीडोमीटर मिल जाएगा, बाकी fuel gauge, check engine, passing के साथ में यहाँ पर आपको वही सेम मीटर कंसोल और सेम की ही आपको दोनों में ही देखने को मिल जाती हैं। तो ये आपने समझ लिया इसमें क्या क्या आपको डिफरेंस देखने को मिल रहा है। आप सीट की बात कर लें, अगर सबसे पहले इसकी सीट आप देखेंगे तो ये आपको थोड़ी सी छोटी इसके मुकाबले में मिल जाएगी, लेकिन इसकी सीट आपको थोड़ी सी बड़ी देखने को मिलेगी और कंफर्ट भी आपको इसमें थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिल जाता है। सीट हाइट की बात कर ले तो इसमें आपको 720 एम एम की सीट हाइट देखने को मिलेगी। इसकी बात करें तो सात सौ अड़सठ यानी कि सेवन सिक्सटी एट एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस सीट हाइट आपको देखने को मिलने वाली है, यानी कि सीट हाइट इसके मुकाबले में इसकी आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं इनके इंजन के बारे में, जहां से मतलब इन दोनों की परफॉर्मेंस निकल के आने वाली है। सबसे पहले CD 110 के इंजन के बारे में बात कर लेकर तो इसमें आपको देखने को मिलने वाला one hundred nine point fifty one C C का air cooled four stroke S I engine, जो कि आपका रिलीज करेगा eight point seventy nine P S की मैक्सिमम पावर 7500 आरपीएम पर। वहीं टॉर्क की बात कर लें तो आपको देखने को मिलने वाला 9.30 न्यूटन मीटर का टॉर्क, जो कि 5500 आरपीएम पर देखने को मिलेगा। और वहीं माइलेज की बात करें 60 टू 65 के एम तक की आप ओवरऑल माइलेज से आप निकाल सकते हैं। बाकी आपकी राइडिंग ऊपर में डिपेंड करता है और बाइक की कंडीशन के ऊपर में डिपेंड करता है। अब बात करते हैं Shine 100 के बारे में, इसके इंजन के बारे में, इसमें आपको कैसी पावर वगैरह देखने को मिलने वाली है। तो इसमें आपको देखने को मिलने वाला है 98.98 सीसी का air cooled four stroke SI engine, जो कि आपका रिलीज करेगा 7.38 पीएस की मैक्सिमम पावर 7500 आरपीएम पर। 8.05 न्यूटन मीटर का टॉर्क आपको इसमें देखने को मिलेगा 5000 आरपीएम पर, यानी कि जो पावर फिगर है इसका आपको ज़्यादा देखने को मिलता है CD 110 का, क्योंकि इसमें आपको इंजन भी थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिल रहा है। वहीं अगर बात कर ले माइलेज के बारे में इसके, तो इसमें आप 65 टू 70 के एम तक का माइलेज अपना निकाल सकते हैं। बाकी आपकी राइडिंग के ऊपर में डिपेंड करता है और बाइक की कंडीशन के ऊपर में डिपेंड करता है। तो ये आपको इन दोनों में चेंजेस देखने को मिलते हैं CD 110 और honda Shine 100 में। अब बात करते हैं दोनों की प्राइसिंग के बारे में कि क्या आपको प्राइस देखने को मिलने वाली है ऑन रोड कानपुर उत्तर प्रदेश से। तो जो अपनी CD 110 है इसकी प्राइस आपको देखने को मिल जाती है eighty eight thousand five hundred rupees की ऑन रोड कानपुर उत्तर प्रदेश में, यानी कि अट्ठासी हज़ार पाँच सौ रुपये की ऑन रोड कानपुर उत्तर प्रदेश में। अब और वहीं बात कर लें अगर Shine 100 के बारे में, तो ये आपको देखने को मिलने वाली है, आपको देखने को मिल जाती है इसकी price seventy seven thousand one hundred forty five rupees की, यानी कि सतहत्तर हज़ार एक सौ पैंतालीस रुपये इसकी प्राइस देखने को मिलेगी। वहीं आप बात कर ले दोनों की प्राइसिंग में कितना डिफरेंस आएगा, तो लगभग आपको ग्यारह हज़ार तीन सौ पचपन रुपये का डिफरेंस देखने को मिल जाता है दोनों ही बाइकों में। तो आप समझ चुके होंगे क्या क्या आपको डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं, क्या प्राइसिंग है।
तो कुछ यही थी इसको ओवरऑल वीडियो। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आप चैनल पर नए हो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हम लोग ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो इस चैनल पर लाते रहेंगे। Thanks for watching.